हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं inspire Scholarship के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ आल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुँचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे स्टूडेंट लगातार कमेंट करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर में कैसे हमें पता चलेगा कि हमारे डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं। बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन इस समय पूछा जा रहा है क्योंकि स्टूडेंट अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहा है और उसे पता ही नहीं चलता है कि उसके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं कि नहीं हो गए हैं, हो गए हैं। और उसके बाद स्टूडेंट कह रहे हैं क्या इसमें कोई मैसेज आता है हमें रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर या कोई ईमेल आता है, क्या आता है जिससे कि हमें पता चल सके कि हमारे द्वारा अपलोड किए गए जो डॉक्यूमेंट हैं वो वेरीफाइड हो गए हैं। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो स्टूडेंट लगातार कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछ रहे हैं। तो यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि अगर आ, कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपके द्वारा अपलोड किए गए डॉक्यूमेंट अगर फॉर्मेट में inspire Scholarship के प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में होते हैं तो वो अगर वेरीफाइड हो जाते हैं तो आपको कैसे पता चलेगा। तो फ्रेंड्स, डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं कैसे पता चलेगा? यहाँ पर दो टाइप के डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड आपके होते हैं। एक तो सबसे पहले आप अपना जब bank account of passbook, bank passbook और आधार कार्ड अपलोड करते हैं, उसके बाद में आपको कैसे पता चलेगा कि आपके डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं और, और उसके बाद में जब आप असली डॉक्यूमेंट अपने लगाते हैं जिसके बेसिस पर आपको स्कॉलरशिप का अमाउंट दिया जाता है, उसके बाद में आपको कैसे पता चलेगा कि आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं। तो यहाँ पर दो प्रश्न यहाँ पर उठते हैं। सबसे पहले पहले प्रश्न का जवाब दे देते हैं कि अगर आपका inspire Scholarship में सिलेक्शन हो गया है और आपने जो भी आप तय सीमा दी गई उसमें आपका अपनो आपका अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करना होता है, आधार कार्ड और बैंक पासबुक। तो जब स्टूडेंट अपना आधार कार्ड और बैंक पासबुक अपलोड कर देता है, प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में डॉक्यूमेंट अपलोड कर देता है, तो उसे पता ही नहीं चल पाता है कि हमारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए हैं कि नहीं हो गए हैं, और इस जानकारी के अभाव में लास्ट डेट तक निकल जाती है डॉक्यूमेंट अपलोड करने की और फिर स्टूडेंट को वो स्कॉलरशिप प्रोवाइड नहीं हो पाती है। तो लास्ट डेट से पहले ही आपको ये जान लेना है और इस वीडियो के बाद हमें लगता है सारे स्टूडेंट जान जाएंगे कि आखिर हमारे डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं कि नहीं हो गए हैं। तो जैसे ही आप अपने डॉक्यूमेंट शुरुआत स्टेज में अपना बैंक डिटेल सबमिट करते हैं, उसके बाद में आपको ऐसे पता चल जाएगा जैसे कि आपने बैंक डिटेल आपने सबमिट की, यानी बैंक अकाउंट अकाउंट डिटेल और उसका आधार कार्ड आपने अपलोड किया, अपना आधार कार्ड आपने अपलोड किया। तो उसके बाद में अपलोड होने के बाद आपके पास कोई भी मैसेज नहीं आता है, कोई भी ईमेल नहीं आता है, कुछ भी आपके पास नहीं आता है जिससे कि आप जान सकें, मैसेज टाइप, ईमेल टाइप नहीं आता है जिससे कि आपको पता चल सके कि आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं। अब तरीका क्या है कि जिससे कि हमें आसानी से पता चल जाए कि हमारे डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं। तो अगर ये बैंक डिटेल आपका अप्रूव्ड हो जाता है, वेरीफाइड हो जाता है, प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में अगर आप लगाते हैं, वेरिफिकेशन से प्रोसेस से गुजर जाता है, तो आपका नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं उसका आपको ऑप्शन प्रोवाइड हो जाता है और उसमें आप आसानी से डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। तो ये तरीका है कि आपका जब बैंक डिटेल अप्रूव्ड हो जाता है उसके बाद जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ते हैं जिसके बेसिस पर आपको ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड होता है, उसका ऑप्शन ओपन हो जाता है, आप आसानी से उसे अपलोड कर सकते हैं। तो ये पहला तरीका है जो कि बहुत सारे स्टूडेंट इस टॉपिक पर लगातार वीडियो की डिमांड कर रहे थे कि आखिर हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे डॉक्यूमेंट जो हमने अपलोड किए हैं वो वेरीफाइड हो गए हैं कि नहीं हो गए हैं। ये तो प्रश्न नंबर एक हो गया। सेकेंड क्वेश्चन ये उठता है कि जब अपना जो भी स्टूडेंट सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, या फिर inspire Scholarship के अकॉर्डिंग फोर्थ ईयर में है, यानी एमएससी फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में है, उन्हें कैसे पता चलेगा? ये तो हमने आपको बताया जो स्टूडेंट नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपना बैंक डिटेल सबमिट किया है उसके बाद कैसे पता चलेगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि जो सेकेंड ईयर में स्टूडेंट हैं जब वो डॉक्यूमेंट अपने अपलोड कर देते हैं जिनके बेसिस पर आपको ये डिटेल वेरीफाई हो जाने के बाद आपको सेक्शन मिलता है और उसके बाद आपको अमाउंट प्रोवाइड कराया जाता है आपके एसबीआई अकाउंट में, तो उन्हें कैसे पता चलेगा कि हमारे द्वारा लगाए गए डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो चुके हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ पर भी कोई आपको ऑप्शन नहीं प्रोवाइड होता है, ना तो आपके पास जीमेल आता है इंस्पायर स्कॉलर इंस्पायर डिपार्टमेंट की ओर से, ना आपके पास रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे मैसेज आता है कि आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो गए हैं। हाँ, वेरीफाइड हो जाने के बाद आपके पास कुछ ही दिनों के अंतर में आपके पास सेक्शन का ऑप्शन दे दिया जाता है, जिसका कहना होता है, सेक्शन पर एक वीडियो आ चुका है कि आखिर में सेक्शन का क्या मतलब होता है, ये कब आता है, कितना आ, कितना सेक्शन का कितना मतलब होता है, दो सेक्शन का कितना मतलब होता है और तीन सेक्शन का कितना, चार सेक्शन का कितना मतलब होता है। इस पर एक डिटेल वीडियो आ चुका है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड किया गया है, तो आपको तब पता चल जाएगा कि आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड है और Inspire Scholarship के अकॉर्डिंग जो भी प्रिस्क्राइब फॉर्मेट है उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है। तो इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के प्रोसेस पर जो भी आपके क्वेश्चन थे, हमें लगता है उनके सारे आपको जवाब मिल गए होंगे। अगर फिर भी आपके पास कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसका आपको आंसर ना मिल पाया हो Inspire Scholarship से रिलेटेड, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सारे टॉपिक पर हमारे लगभग वीडियो आ चुके हैं inspire scholarship A to Z topic पर क्या कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है, कैसे ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। यहाँ तक कि पूरा प्लेलिस्ट हमने बना दिया है काफ़ी लगभग सौ वीडियो का।
उसमें आप देख सकते हैं कि आपको क्या क्या कब कब क्या करना है, जिससे कि आसानी से आपको कोई भी असुविधा ना हो, कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो और आपको आसानी से Inspire Scholarship प्रोवाइड हो जाए। सारा डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन है इसका आपको आंसर ना मिल पा रहा हो या आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। Thanks for watching and subscribe my channel.